नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में साठ चालीस को लेकर छात्रों का सरकार को एक सप्ताह का अल्टीमेटम, नहीं तो आंदोलन होगा तेज। स्थानीय नीति को लेकर छात्रों का गुस्सा शांत नहीं हो रहा है। Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन ने Hemant सरकार को एक हफ्ते का अल्टीमेटम दिया है। बता दें, सरकार की नियोजन नीति के खिलाफ आंदोलन कर रहे छात्रों ने बहत्तर घंटे के महा आंदोलन के बाद राज्य सरकार को एक सप्ताह के अंदर छात्रों की मांग को पूरा करने के लिए अल्टीमेटम दिया है। शुक्रवार शाम मोराबादी में Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन के देवेंद्र नाथ महतो ने राज्य सरकार को चेतावनी देते हुए कहा है कि यदि सरकार एक सप्ताह के अंदर छात्रों की मांग को पूरा नहीं करती है तो आंदोलन और तेज किया जाएगा। उन्होंने कहा है कि Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन के द्वारा साठ चालीस नियोजन नीति के विरोध में लगातार आंदोलन किए जा रहे हैं। इसके बावजूद सरकार के द्वारा इस पर कोई पहल नहीं की गई। ऐसे में छात्रों ने महा आंदोलन सफल होने के बाद अब इस आंदोलन को और तेज करने का निर्णय लिया है। बता दें, देवेंद्र नाथ महतो ने कहा है कि नियोजन नीति का आंदोलन का आग भयंकर रूप में धधक रहा है। यह तब तक चलता रहेगा जब तक Jharkhand के विज्ञापन में अस्थायी निवासी का जिक्र नहीं किया जाएगा, जब तक फॉर्म भरते समय स्थानीय प्रमाण पत्र क्रमांक संख्या नहीं मांगा जाएगा। बढ़ती गर्मी के बीच शुक्रवार को Jharkhand के लोगों को कुछ हद तक राहत मिली है। बादल छाए रहने और हल्की बारिश होने से लोगों को गर्मी से राहत मिली है। इस दौरान अधिकतम तापमान में गिरावट देखी गई। मौसम विभाग की माने तो 27 अप्रैल 2023 तक राज्य में कहीं-कहीं गर्जन के साथ हल्की बारिश हो सकती है। वहीं 25 अप्रैल तक तेज हवा चलने के कारण येलो अलर्ट जारी किया गया है। बता दें, शुक्रवार 21 अप्रैल को बादल छाए रहने से लोगों को गर्मी से राहत मिली। अधिकतम तापमान में तीन से पाँच डिग्री सेल्सियस तक गिरावट रहने से लोगों को गर्मी से राहत महसूस हुआ है। यह स्थिति राज्य में अगले दो से तीन दिनों तक रहेगी। जेएसएससी ने जारी किया 2023 का परीक्षा कैलेंडर, नौकरी की होगी बारिश। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने इस वर्ष आयोजित होने वाली प्रतियोगिता परीक्षा का कैलेंडर जारी कर दिया है। आयोग के द्वारा जारी कैलेंडर में विज्ञापन से लेकर परीक्षा की तारीख और उसके परिणाम की घोषणा की संभावित तारीख भी जारी कर दी गई है। बता दें, एक तरफ नियोजन नीति को लेकर राज्य में छात्र सड़कों पर हैं, वहीं दूसरी ओर Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने 2023 में होने वाली प्रतियोगिता परीक्षा का कैलेंडर जारी करते हुए परीक्षा की संभावित तिथि और उसके परिणाम की तारीख भी घोषणा कर दी है। आयोग द्वारा जारी कैलेंडर के अनुसार कुछ प्रतियोगिता परीक्षा जिनका विज्ञापन प्रकाशित हो चुका है, उनकी भी परीक्षा की तारीख घोषित कर दी गई है। वहीं कुछ प्रतियोगिता परीक्षा ऐसे हैं जिनके विज्ञापन आने वाले समय में निकालने वाले हैं, उसकी भी संभावित तारीख जारी कर दी गई है। बता दें, जारी कैलेंडर के अनुसार मैट्रिक स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के विज्ञापन जून 2023 के द्वितीय सप्ताह में निकाले जाएंगे।
सचिवालय घेराव मामला, भाजपा 22 अप्रैल को धुरवा थाना में देगा जवाब। शनिवार को Jharkhand बीजेपी के बड़े नेताओं को पूछताछ के लिए धुरवा थाना पहुंचना है। Ranchi पुलिस ने सचिवालय घेराव मामले में दीपक प्रकाश और सीपी सिंह समेत 18 बीजेपी नेताओं को नोटिस भेजा था। बता दें, Jharkhand भाजपा की शनिवार को अग्नि परीक्षा होनी है। सचिवालय घेराव के दौरान पुलिस के साथ झड़प और धारा एक सौ चौवालीस के उल्लंघन के आरोप में दर्ज एफआईआर संख्या एक सौ सात बाई तेईस मामले में धुरवा पुलिस ने भाजपा के पाँच नेताओं को नोटिस जारी कर 22 अप्रैल को पूछताछ के लिए बुलाया। इसमें प्रदेश भाजपा अध्यक्ष सह राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश, भाजपा के वरिष्ठ नेता और Ranchi विधायक सीपी सिंह, हटिया से भाजपा विधायक नवीन जायसवाल, कांके के भाजपा विधायक समीरी लाल और भाजपा नेता अशोक बड़ाई को धारा इकतालीस ए के तहत नोटिस जारी कर जवाब देने को कहा गया है। ईडी ने आईएएस छवि रंजन को 24 अप्रैल को फिर बुलाया। ईडी ने Ranchi के पूर्व उपायुक्त और समाज कल्याण निदेशक छवि रंजन के समय देने की मांग खारिज कर दी है। उन्हें 24 अप्रैल को पूछताछ के लिए बुलाया गया। दूसरी ओर ईडी कोर्ट में दर्ज मामले में दाह यादव के पिता पशुपति यादव को पुलिस ने साहेबगंज स्थित उसके आवास से गिरफ्तार किया है। बता दें, ईडी ने समन जारी कर छवि रंजन को 21 अप्रैल 2023 को ही बुलाया था, पर वह पेश नहीं हुए। वे एक मई तक पितृत्व अवकाश पर हैं। उनके वकील ने पेशी के लिए मई के पहले हफ्ते का कोई समय देने का आग्रह किया, लेकिन ईडी ने मांग खारिज कर शुक्रवार की शाम चार बजे पेश होने को कहा। यह बताने पर कि फिलहाल छवि रंजन शहर से बाहर हैं, ईडी ने उन्हें 24 अप्रैल को पेश होने को कहा है। पश्चिमी सिंहभूम के पोसैता में घूम रहा एक करोड़ का इनामी मिसिर बेसरा। प्रतिबंधित संगठन भाकपा माओवादी ने Jharkhand बंदी के दौरान गुरुवार की रात कुइड़ा, बरकेला और चाईबासा मार्ग पर गोइलकेरा के काशीजोड़ा गांव में पोस्टरबाजी व पर्चा फेंका है। घटना से आसपास के ग्रामीण क्षेत्र में दहशत है। पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर ने बताया है कि नक्सलियों ने जंगल में चार पाँच जगह पर पोस्टर व पर्चे फेंके गए हैं। दूसरी ओर सूत्रों के अनुसार भाकपा माओवादियों के सदस्य व एक करोड़ के इनामी मिसिर बेसरा, असीम मंडल और पतिराम मांझी की टीम में बंगाल के भी कुछ नक्सली शामिल हैं। मिसिर बेसरा पोसैता के आसपास घूम रहा है। दस्ते के लोगों ने मिसिर बेसरा के बीच कड़ी सुरक्षा बना रखी है। नक्सली दस्ते कड़ी सुरक्षा घेरे में ही कहीं भी आ जा रहे हैं। बता दें, टोटो व गोइलकेरा क्षेत्र में नक्सलियों का दस्ता जंगल में ही आसपास के क्षेत्र में घूम रहा है। जमशेदपुर शहर में कचरे से निजात में पुर्तगाल की टीम करेगी सहयोग। जमशेदपुर शहर में कचरे से बदबू हटाने की तकनीक को लागू करने में अल्टो मिन्हो शहर पुर्तगाल जमशेदपुर का सहयोग करेगी, जिसे अन्य संयंत्रों में भी दोहराया जा सकता है। तकनीकी विशिष्टताओं सहित सभी आवश्यक जानकारी अल्टो मिन्हो टीम द्वारा साझा की जाएगी। दूसरी ओर टाटा स्टील ने लोक प्रशासन प्रणाली का सबसे अच्छा मामला साझा करने की सहमति दी है। बता दें, दोनों शहर संबंधित सर्वोत्तम विशिष्टताओं को साझा करेंगे ताकि कार्यान्वयन हो सके।
शुक्रवार को पुर्तगाल के आल्टो मिन्हो के तीन सदस्यीय टीम ने जमशेदपुर शहर का दौरा किया। इस दौरान जमशेदपुर और पुर्तगाल के अल्टो मिन्हो शहर ने परस्पर सहयोग करने के लिए एक समझौता पर हस्ताक्षर किए हैं, जिसमें ठोस अपशिष्ट प्रबंधन और लोक प्रशासन के सिद्धांतों सहित शहरी सेवाओं के विभिन्न क्षेत्र में सर्वोत्तम अभ्यासों का आदान प्रदान करना शामिल था। पद्मश्री छुटनी महतो का हाल जानने पहुँचे पूर्व सीएम रघुवर दास। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने शुक्रवार को टाटा मुख्य अस्पताल पहुंचकर इलाजरत पद्मश्री छुटनी महतो से मुलाकात की, उनका हाल जाना। दो दिन पूर्व पैरालिसिस से पीड़ित होने के बाद इलाज के लिए गम्हरिया स्थित आवास से टीएमएच में भर्ती कराया गया था। इसके अलावा श्री दास ने जिप अध्यक्ष बारी मुर्मू, बारीडीह की कमला देवी, साक्षी भाजपा नेता ध्रुव मिश्रा की इलाजरत बहन से भी मुलाकात कर उनका हाल चाल जाना। बता दें, भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने टीएमएच में आधा घंटा पद्मश्री छुटनी महतो का इलाज कर रहे डॉक्टरों से बात कर उनके स्वास्थ्य संबंधी जानकारी हासिल की है। Jharkhand में पहली से सातवीं की वार्षिक परीक्षा छह से तेरह मई तक। राज्य के सरकारी व गैर सरकारी सहायता प्राप्त स्कूलों में अब पहली से सातवीं कक्षा की वार्षिक परीक्षा छह से तेरह मई तक आयोजित की जाएगी। कुल छह दिन परीक्षा एक एक पाली में संपन्न होगी। Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद ने शुक्रवार को परीक्षा के आयोजन को लेकर विस्तृत दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। बता दें, पहले यह परीक्षा सत्ताईस अप्रैल से दो मई तक आयोजित होनी थी। जेसीईआरटी द्वारा जारी दिशा निर्देश के अनुसार स्कूलों में यह परीक्षा विषयवार छः मई, आठ मई, नौ मई, दस मई, ग्यारह मई तथा तेरह मई को आयोजित की जाएगी। चंदवा में नाबालिग के साथ सामूहिक दुष्कर्म और हत्या के पाँच आरोपी गिरफ्तार। चंदवा थाना क्षेत्र अंतर्गत एक 10 वर्षीय बच्ची के साथ सामूहिक दुष्कर्म कर उसका गला दबाकर हत्या करने वाले पाँच आरोपियों को लातेहार पुलिस ने गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। गिरफ्तार आरोपियों में कैलाश गांझू, पप्पू लोहरा, बालू लोहरा व दीपक मुंडा व लालमोहन सिंह शामिल हैं। जमीन घोटाला मामले की जांच के लिए ईडी पहुँची Ranchi रजिस्ट्री ऑफिस। शुक्रवार की शाम को ईडी की टीम Ranchi रजिस्ट्री ऑफिस पहुँची। वहाँ पर टीम के सदस्यों ने विवादित जमीन के कागजों की पड़ताल की। जमीन घोटाला मामले की जांच को लेकर ईडी पूरी तरह से रेस हो चुकी है। एक तरफ जहाँ गिरफ्तार आरोपितों से रिमांड पर लगातार पूछताछ की जा रही है, वहीं साक्ष्य जुटाने के लिए ईडी Ranchi के सदर रजिस्ट्री ऑफिस को भी खंगाल रही है। शुक्रवार की देर शाम ईडी की टीम Ranchi के कचहरी चौक स्थित रजिस्ट्री ऑफिस पहुँची है और वहां कागजात की जांच की गई। नेशनल सिविल सर्विस डे के कार्यक्रम में पहुँचे सीएम Hemant. हर साल इक्कीस अप्रैल को मनाया जाने वाला राष्ट्रीय सिविल सर्विसेज डे के मौके पर Jharkhand मंत्रालय में कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के अलावे राज्य के मुख्य सचिव, डीजीपी सहित प्रशासनिक सेवा के बड़ी संख्या में अधिकारी मौजूद थे।
बता दें, राष्ट्रीय सिविल सर्विसेज डे के मौके पर शुक्रवार को Jharkhand मंत्रालय में कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें मुख्यमंत्री Hemant सोरेन बतौर मुख्य अतिथि शामिल हुए। मीडिया से दूरी बनाकर Jharkhand मंत्रालय में आयोजित हुई इस कार्यक्रम में मुख्य सचिव सुखदेव सिंह सहित बड़ी संख्या में प्रशासनिक सेवा से जुड़े अधिकारी मौजूद थे। साठ चालीस नीति से मूलवासी को होगी भारी क्षति। आंदोलन कर रहे छात्रों का मानना है कि राज्य सरकार के इस नियोजन नीति से स्थानीय मूलवासी को भारी क्षति उठानी पड़ेगी। छात्र नेता मनोज यादव ने कहा है कि साठ चालीस नियोजन नीति को सरकार तत्काल वापस लेकर झारखंडी हित में नियोजन लागू करे, जिससे यहाँ के छात्रों को लाभ मिल सके। बिहार पुनर्गठन अधिनियम 2000 के उपधारा पचासी के तहत Jharkhand सरकार को अधिकार है कि संयुक्त बिहार के समय का कोई भी अध्यादेश गजट संकल्प को अंगीकृत कर सकती है। बता दें, बिहार के तर्ज पर नियोजन नीति लागू करने की मांग करते हुए मनोज यादव ने कहा है कि उसके बाद ही नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की जाए। नियुक्ति फॉर्म भरते समय स्थानीय प्रमाण पत्र क्रमांक संख्या अनिवार्य रूप से भरने का प्रावधान किया जाए। साथ ही जनसंख्या के अनुपात में सभी वर्गों को जिला स्तर में आरक्षण लागू करके Jharkhand से संबंधित एक खास रीति रिवाज, भाषा, संस्कृति, परंपरा आदि को अनिवार्य करते हुए परीक्षा आयोजित किया जाए। सरायकेला खरसावां के गम्हरिया में पिकअप पलटने से चौदह मजदूर घायल। सरायकेला खरसावां जिले के गम्हरिया थाना अंतर्गत रपचा के पास मजदूरों को ले जा रही एक तेज रफ्तार पिकअप वैन अनियंत्रित होकर सड़क पर पलट गई। इस घटना में पिकअप सवार सत्रह मजदूर घायल हो गए। सभी को इलाज के लिए एमजीएम अस्पताल लाया गया, जहां सभी का इलाज चल रहा है, जिसमें दो घायलों की स्थिति गंभीर बनी हुई है। वहीं सभी घायल ईचागढ़ के रहने वाले हैं। मिली जानकारी के अनुसार सभी बिक्को मोड़ के पास मजदूरी करने आते हैं। काम खत्म कर सभी पिकअप वैन में सवार होकर वापस अपने घर लौट रहे थे। पिकअप में कुल सत्ताईस लोग सवार थे। रपचा के पास वैन अचानक बीच सड़क पर पलट गई, जिससे सभी घायल हो गए। Jharkhand विधानसभा की समिति करेगी छह जिलों का भ्रमण। Jharkhand विधानसभा में विधानसभा के प्रश्न एवं ध्यानाकर्षण समिति की विशेष बैठक हुई। बैठक में मुख्य रूप से निजी क्षेत्र में पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण को लेकर चर्चा हुई। इसे लेकर समिति 25 से 30 अप्रैल तक राज्य के छह जिलों का भ्रमण करेगी। बता दें, गिरिडीह, धनबाद, बोकारो, पूर्वी सिंहभूम, चतरा और Ranchi शामिल है। इस दौरान समिति वहां के पदाधिकारियों एवं नियोक्ताओं के साथ बैठक करेगी। बैठक में समिति के सभापति नलिन सोरेन, सदस्य प्रदीप यादव समेत कई अधिकारी मौजूद रहे। एनटीपीसी Ranchi में एक सौ बावन पदों पर वैकेंसी। एनटीपीसी Ranchi में एक सौ बावन पदों पर वैकेंसी निकाली गई है। इसके लिए राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम लिमिटेड के द्वारा नोटिस जारी किया गया है। अगर आप यहां नौकरी करना चाहते हैं तो आप प्रकाशित नोटिफिकेशन को अच्छी तरह पढ़ें और अपनी योग्यता के अनुसार आवेदन की प्रक्रिया को समय से पहले पूरा करें। बता दें, इन पदों पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों की योग्यता diploma in mining with minimum 60 percent marks होनी चाहिए। जनरल ईडब्ल्यूएस ओबीसी के लिए आवेदन शुल्क तीन सौ रुपये, जबकि SC ST female candidate के लिए कोई भी शुल्क नहीं है।
इन पदों पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों की अधिकतम आयु सीमा 25 वर्ष निर्धारित किया गया है। बता दें, राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम लिमिटेड के अधिकारी वेबसाइट पर जाकर नोटिस को पढ़ सकते हैं। रेल मंत्री से मिले चेंबर के अधिकारी। Singhbhum chamber of commerce and industries के अध्यक्ष विजय आनंद मुनका एवं महासचिव मानव केडिया ने शुक्रवार को दिल्ली स्थित रेल मंत्रालय में केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव से मिलकर कोल्हान में रेल उपक्रम लगाने की मांग की। उन्होंने कहा है कि आदित्यपुर गम्हरिया औद्योगिक क्षेत्र में हजारों की संख्या में यूनिट संचालित हो रहे हैं, लेकिन यह सभी एक ही बड़ी कंपनी पर आधारित है। उस कंपनी के दशा दिशा पर ही उनका भविष्य हमेशा टिका रहता है। ऐसी स्थिति में यदि कोल्हान में रेल अपना कोई उपक्रम स्थापित करता है तो इन यूनिट को काफ़ी लाभ होगा। इस दौरान इन्हें टाटा से जयपुर सीधी रेल सेवा शुरू किए जाने का आश्वासन दिया गया। पीएलएफआई का हार्डकोर नक्सली अजय उरांव केरल से गिरफ्तार। गुमला जिला के विष्णुपुर प्रखंड स्थित टेमरकरचा गांव में 10 अप्रैल को पीएलएफआई के नक्सलियों ने सड़क निर्माण पर लगे वाहनों को आग लगा दिया था। इस मामले में पुलिस ने पीएलएफआई के एक उग्रवादी लोहरदगा जिला के कैरो तोरांग निवासी अजय उरांव उर्फ संजय उरांव उर्फ दलजल उरांव को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। पुलिस ने अनुसंधान के क्रम में अजय को केरल से गिरफ्तार किया है। पत्रकारों से बात करते हुए अभियान एसपी मनीष कुमार ने बताया कि 10 अप्रैल को सत्या कंस्ट्रक्शन कंपनी द्वारा जमटी से टेमरकरचा तक सड़क बनाने का काम किया जा रहा था, जिसमें काम कर रहे एक वाहन को आग लगा दिया गया था। गुमला में जड़ी बूटी और वनोपज के क्षेत्र में अपार संभावनाएँ। Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने कहा है कि Jharkhand का पहला जिला गुमला है, जहां जड़ी बूटी और वनोपज में अपार संभावना है। जरूरत है इसे समझने एवं उपयोग करने की। वन विज्ञान केंद्र Jharkhand राज्य के लिए मील का पत्थर साबित होगा। हर्बल एवं मेडिसिन प्लांट Jharkhand के लिए सुंदर पहल है। बता दें, शुक्रवार को गुमला जिले के विष्णुपुर प्रखंड में विकास भारती द्वारा आयोजित कार्यक्रम को संबोधित किए राज्यपाल ने कहा है कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी गांव एवं ग्रामीणों के विकास पर फोकस किए हैं। इसमें जड़ी बूटी और वनोपज भी है। इस दौरान राज्यपाल ने विष्णुपुर के बलातू गांव में वन विज्ञान बहुआयामी प्रशिक्षण भवन का शिलान्यास भी किए। विधानसभा की सात सदस्यीय टीम के साथ केरल गए सरजू राय। केरल की त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था के अध्ययन के लिए Jharkhand विधानसभा की सात सदस्यीय टीम के साथ गए जमशेदपुर पूर्व के विधायक सरजू राय ने कहा है कि केरल में होने के बावजूद वे गर्मी के मौसम में अपने विधानसभा क्षेत्र के कतिपय इलाकों में पेयजल की हो रही कठिनाइयों के प्रति पूरी तरह सजग हैं और वे तथा उनकी टीम के लोग जेएनसी और टीएसयूआईएल के साथ समन्वय बनाकर कठिनाइयों का समाधान करने के लिए सक्रिय हैं।
Jharkhand में अधिकार सेना पार्टी का होगा विस्तार। उत्तर प्रदेश कैडर के चर्चित रहे पूर्व भारतीय पुलिस सेवा के अधिकारी अमिताभ ठाकुर शुक्रवार को बोकारो पहुंचे। यहां उन्होंने अपनी नए राजनीतिक दल अधिकार सेना पार्टी के विस्तार का ऐलान किया। ठाकुर ने कहा है कि झूठे मुकदमे में उन्हें आठ माह जेल में रहना पड़ा। इसके बाद उन्होंने बाहर निकलकर राजनीतिक दल का गठन किया है, जिसका नाम अधिकार सेना पार्टी रखा। उनके दल का मुख्य उद्देश्य अन्याय, अत्याचार और भ्रष्टाचार के विरोध करना है। उधार के बॉडीगार्ड लेकर घूम रहे Ranchi के कई रसूखदार। Ranchi के कई रसूखदार उधार के बॉडीगार्ड लेकर घूम रहे हैं। वर्षों से इन रसूखदारों ने पुलिस विभाग को भुगतान नहीं किया है। ऐसे में पुलिस विभाग का बकाया करोड़ों में पहुंच गया है। बता दें, राजधानी में कुछ रसूखदार लोगों के लिए बॉडीगार्ड रखना स्टेटस सिंबल बन गया है। भुगतान के आधार पर भी बॉडीगार्ड रखने के लिए हर तरह की पैरवी लगाई जाती है। लेकिन आपको जानकर यह हैरानी होगी कि Ranchi के दर्जनों ऐसे लोग हैं जिन्हें भुगतान पर बॉडीगार्ड तो ले लिया है, लेकिन अब उसके एवज में पुलिस को पैसा नहीं दे रहे। वहीं पुलिस विभाग का कुल बकाया करोड़ों में पहुंच गया है। बकाये की वसूली के लिए अब पुलिस विभाग ने सभी बकायेदारों को नोटिस भेजना शुरू कर दिया है। Jharkhand के चार कॉलेज यूनिवर्सिटी में होंगे अपग्रेड। Ranchi महिला कॉलेज सहित Jharkhand के चार कॉलेज को यूनिवर्सिटी में अपग्रेड किया जाएगा। इस दिशा में पहल शुरू कर दी गई है। बता दें, राज्य के चार कॉलेजों को विश्वविद्यालय के रूप में अपग्रेड करने की तैयारी शुरू हो गई है। राज्य सरकार ने Ranchi महिला college, Deoghar college, Jamshedpur cooperative college और गुमला के केओ कॉलेज को विश्वविद्यालय के रूप में अपग्रेड करने का निर्णय लिया है। विश्वविद्यालय के रूप में अपग्रेड होने से यहाँ विभिन्न विषयों के पाठ्यक्रम संचालित हो सकेंगे। उच्च शिक्षा विभाग के द्वारा इन कॉलेजों की स्वायत्तता के साथ अपग्रेडेशन की दिशा में कार्रवाई शुरू कर दी गई है। धन्यवाद।